CTET APPEARING candidate को bpsc tre 2 में मौका दिए जाने की मांग को लेकर के बीपीएससी के चेयरमैन श्री अतुल प्रसाद जी के द्वारा क्या कुछ कहा गया है, आप ट्वीट के माध्यम से देख सकते हैं। इन्होंने एक ट्वीट करके इसके बारे में जानकारी दी है। देखिए, presently there is no plan to allow CTET BEd appearing candidate in TRE 2, यानी कि CTET APPEARING और बीएड अपीयरिंग कैंडिडेट को इस ऑनगोइंग प्रोसेस में जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है सेकंड फेज के लिए, जिसके लिए आवेदन लिए जा रहे हैं, उसमें आ, मौका दिए जाने का कोई भी प्लान नहीं है। आगे देखिए, instead there is a plan to hold TRE every year in August, यानी कि ये आ, इस बात पर चर्चा चल रही है कि हर वर्ष, प्रत्येक वर्ष टीआरई की परीक्षा यानी टीचर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन की परीक्षा हर वर्ष कंडक्ट कराई जाए अगस्त में। देखिए, ये अभी बहुत शुरुआती रुझान है। इस प्रकार के मामले उत्तर प्रदेश में आज से लगभग चार साल पाँच साल पहले भी चल रहे थे कि प्रत्येक वर्ष शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन जारी होगा, चाहे एक हज़ार पद ही सही, दो हज़ार पद ही सही, दस हज़ार पद ही सही, हर बार शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन जारी होगा। लेकिन वो ठंडे बस्ते में चला गया। अब यही बात बिहार में चल रही है। अब ये सब कुछ डिपेंड करता है कि राज्य सरकार इस मामले को लेकर के कितना गंभीर है, क्योंकि बीपीएससी जो है वो सिर्फ एक एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी है। अगर उसको दिशा निर्देश मिलेगा शिक्षा विभाग से तभी वो एग्जाम कंडक्ट कराएगी। वो अपने स्तर पर कोई भी भर्ती का विज्ञापन नहीं निकाल सकती जबकि शिक्षा विभाग उनको परमिट ना करे। तो यहाँ पर ये शुरुआती रुझान चल रहे हैं, हालांकि मीडिया में भी ये खबरें चल रही हैं। अब देखना होगा कि बिहार का शिक्षा विभाग भी इंतजार करेगा सरकार की हरी झंडी मिलने का। तो सरकार की गंभीरता ही तय करती है कि शिक्षक भर्ती के मामले हर साल हो सकते हैं या नहीं। देखिए, जितनी बड़ी भर्ती पाँच साल दस साल में निकाली जाती है, जैसे आप बिहार में ही ले लीजिए, लगभग अस्सी हज़ार पदों पर प्राइमरी की भर्ती निकाली गई। यूपी में भी ले लीजिए, लगभग दो हज़ार बारह का आप देखेंगे बहत्तर हज़ार समथिंग, बहत्तर हज़ार आठ सौ के आसपास भर्ती आई थी। उसके बाद से शिक्षा मित्रों का जब समायोजन रद्द हुआ तो दो बल्क वैकेंसी देखने को मिली। तो इन सभी वैकेंसीज को जो आप पाँच साल में निकाल रहे हैं उसको अगर आप रेगुलर बेसिस पर कर दें, मान लीजिए पचास हज़ार ही है तो दस दस हज़ार अगर आप प्रत्येक वर्ष वैकेंसी निकालेंगे तो जो विभिन्न प्रकार की विसंगतियां होती हैं उसमें भी कमी देखने को मिलेगी। अभ्यर्थी जो गलत अनुचित साधनों का प्रयोग कर रहे हैं किसी भी तरीके से भर्ती में सम्मिलित होने के लिए, उसमें भी कमी देखने को मिलेगी। फायदा इसका ये होगा कि अभ्यर्थी अगर मान लीजिए इस बार सेलेक्ट नहीं होता है तो वो हर हथकंडा नहीं अपनाएगा, बल्कि उसके मन में ये माइंडसेट हो जाएगा कि चलो यार इस बार नहीं हुआ, एटलीस्ट हमें अगले साल तो मौका मिलेगा। जिस प्रकार से आईबीपीएस के माध्यम से बैंकिंग में प्रत्येक वर्ष कम ही सही, जिस प्रकार से एसएससी सीजीएल में प्रत्येक वर्ष कम ही सही लेकिन वैकेंसीज तो लगातार आती हैं, उसी प्रकार से शिक्षा विभाग इस रोड रोड मैप को क्यों नहीं अपना सकता। निश्चित तौर पर अगर बिहार सरकार इस बात को लेकर के गंभीर है तो बहुत बेहतरीन होगा शिक्षा विभाग में। हालांकि बिहार सरकार ने बहुत कुछ आईना दिखा दिया है सभी राज्यों को और केंद्र सरकार को कि अगर मंशा हो तो सही समय पर सही भर्ती करके अभ्यर्थियों को रोजगार दिया जा सकता है। अब देखना होगा कि इन सभी बातों को लेकर के कि हर वर्ष शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा, इसको लेकर के सरकार गंभीर है या फिर सिर्फ और सिर्फ एक चुनावी मुद्दा ही बनकर के रह जाता है, ये भविष्य ही तय करेगा। हालांकि बीपीएससी अपनी तरफ से ये बातें जरूर कर रही है, लेकिन बीपीएससी सिर्फ एक, एक एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी है। इससे ज़्यादा जब तक आ, शिक्षा विभाग के माध्यम से और राज्य सरकार के माध्यम से उनको हरी झंडी नहीं मिलेगी, तब तक वो एग्जाम कंडक्ट नहीं करा पाएंगे। ठीक है, उनकी भी कुछ सीमाएं हैं, कुछ बाउंड्रीज हैं जिसके लिए वह वेट करेंगे शिक्षा विभाग का, और शिक्षा विभाग किसका वेट करेगा? बिहार सरकार का। तो ये सब कुछ बिहार सरकार के मंशा के ऊपर डिपेंड करेगा कि हर वर्ष हो पाती है या फिर सिर्फ चुनावी मुद्दा बनकर के रह जाता है। लौट करके आते हैं सीटेट वाले मुद्दे पर। CTET APPEARING कैंडिडेट को इस बार मौका ना दिए जाने का जो सबसे बड़ा कारण है वो बीपीएससी के चेयरमैन ने एक मीडिया में स्टेटमेंट दिया था, या फिर ये कह लें कि इंटरव्यू के दौरान उन्होंने ये बात कही थी कि इस बार हम लोग भर्ती को एक तय समय सीमा में कंप्लीट करना चाहते हैं, और इसके लिए उन्होंने ये कहा था कि हम दिसंबर में ही परीक्षा कराना चाहते हैं। हालांकि उनका रोड मैप दो तरीके से चल रहा था, पहले वो परीक्षा को या तो दिसंबर के फर्स्ट वीक तक करा लेंगे या फिर फरवरी में कराएंगे। उन्होंने साफ शब्द में कहा था कि हम जाड़े के सीजन में जो कड़क जाड़ा पड़ती है उसमें हम परीक्षा नहीं कराएंगे, क्योंकि बहुत सारी विसंगतियाँ हो जाती है, मफलर पहनना, टोपी पहनना, जैकेट पहनना और ये सभी चीज़ें उसमें गलत अनुचित साधनों का प्रयोग करने की संभावना बढ़ जाती है। इस वजह से वो चाहते हैं या तो फरवरी या तो जनवरी के फर्स्ट वीक तक हो जाए, और अगर नहीं हो पाता है तो फिर वो फरवरी में जाएगा। हालांकि वो अभी पूरी तरीके से प्रतिबद्ध है कि परीक्षा अपने नए तय समय सीमा यानी कि जो नियत समय पर कंप्लीट करा ली जाए, यानी दिसंबर के फर्स्ट वीक में। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यह है कि देखिए, ये एक एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी है, अगर कुछ भी नोटिफिकेशन में बदलाव करना होगा और अगर शिक्षा विभाग इस प्रकार का कुछ अनुमति देता है तो निश्चित तौर पर आयोग को कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि आयोग का काम सिर्फ परीक्षा करा करके रिजल्ट दे देना है, बाकी का काम शिक्षा विभाग का है और बिहार राज्य सरकार का है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आज अभ्यर्थियों ने जो बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं श्री तेजस्वी यादव जी, उनका आज जन्मदिन है। उनके घर पर, उनके कार्यालय पर अभ्यर्थी लगातार उपस्थित थे और इस मुद्दे को हाईलाइट कर रहे थे। हालांकि तीन चार दिन से अभ्यर्थी लगातार इस मुद्दे को हाईलाइट कर रहे हैं और वहां पर उनके द्वारा जब मुद्दे को उठाया गया तो वहां से उप मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये आश्वासन दिया गया कि आपके मुद्दे पर काम चल रहा है। देखिए, यहाँ पर निश्चित तौर पर यह मुद्दा हाईलाइट तो है, तभी आपने देखा कि बीपीएससी के चेयरमैन ने इस प्रकार के ट्वीट किए हैं। भले ही मौका ना दिए जाने के लिए ट्वीट किया है, लेकिन ये मुद्दा तो गंभीर है, चल रहा है, इसी वजह से उनके द्वारा कम से कम बात पहुंची और इस मुद्दे पर उन्होंने ट्वीट किया। बिहार के जो उप मुख्यमंत्री हैं उन्होंने अभ्यर्थियों को ये आश्वासन दिया है कि आपके मुद्दे पर काम चल रहा है और धैर्य बना करके रखिए। यानी कि देखिए, अगर राज्य सरकार अगर इस बात को लेकर के आगे प्रोसीड हो जाए, चाह दे, तो फिर शिक्षा विभाग को वो हरी झंडे दे देंगे और शिक्षा विभाग एक नोटिस जारी कर देगा बीपीएससी को, और बीपीएससी अपने हिसाब से नोटिफिकेशन में एक संशोधन कर देगी। ऐसे कितने न जाने संशोधन हो चुके हैं पिछली टीआरई वन में। तो इस प्रकार का अगर एक संशोधन हो भी जाता है तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। और आयोग पहले भी कह चुका है कि अगर हम दिसंबर के फर्स्ट वीक में परीक्षा नहीं करा पाते हैं तो हम फरवरी में कराएंगे, उससे पहले हम परीक्षा नहीं कराएंगे कड़क ठंड में। तो इससे आप देखेंगे कि सब कुछ एक तरीके से शिक्षा विभाग भी अगर चाहे और राज्य सरकार भी चाहे तब CTET APPEARING कैंडिडेट को मौका मिल जाएगा। अन्यथा की कंडीशन में बीपीएससी का अगर आप देखेंगे तो उनका अभी तक के हिसाब से यही प्लान है कि दिसंबर में परीक्षा कराई जाए, और अगर दिसंबर में परीक्षा होती है तो CTET APPEARING कैंडिडेट को मौका मिल पाना बहुत मुश्किल है। हालांकि ऐसा भी नहीं कि नामुमकिन हो जाएगा, लेकिन वो चीज़ें हो सकती हैं, वो सब कुछ इच्छा शक्ति पर भी डिपेंड करेगा। इच्छा शक्ति है या नहीं राज्य सरकार की या फिर शिक्षा विभाग की, उस पर डिपेंड करेगा। कहने का मतलब यह है कि देखिए, बिहार का शिक्षा विभाग या फिर राज्य सरकार जो है वो इस भर्ती को हर हाल में कंप्लीट करना चाहती है आचार संहिता लगने से पहले, इसलिए ताकि जो लोकसभा चुनाव है उसमें इन सभी भर्तियों को लेकर के टारगेट भी तो किया जाएगा। जैसे आप लोग देख लीजिए, लगातार बिहार सरकार ट्वीट के माध्यम से उत्तर प्रदेश राज्य सरकार को या फिर केंद्र सरकार को लगातार घेर रही है रोजगार के मुद्दे पर। ये भर्ती कंप्लीट होगी तभी तो ये मामला जब लोकसभा चुनाव के लिए चुनाव प्रचार चल रहा होगा तब उठेगा। इसी वजह से राज्य सरकार ये चाहती है कि जल्द से जल्द ये भर्ती कंप्लीट हो जाए। अब एक भर्ती कंप्लीट करके उन्होंने एक उदाहरण पेश कर दिया है कि अगर इच्छा शक्ति रहे राज्य सरकार की तो भर्ती तय समय सीमा में कंप्लीट की जा सकती है। अगर वो अभ्यर्थियों को मौका देते हैं तो ये तो और अच्छी बात होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को मौका मिला है, क्योंकि अगर आप देखेंगे बिहार में अपर प्राइमरी क्वालिफाई कैंडिडेट की संख्या बहुत कम है, बहुत कम, मतलब कि समझ लीजिए कि बत्तीस हज़ार अगर वैकेंसी है, अगर ये केवल बिहार वाले कैंडिडेट आवेदन कर रहे होते तो बहुत कम संख्या होती। इस बार का ही आप रिजल्ट उठा करके देखेंगे, पूरे देश भर का आप पासिंग परसेंटेज देखिए और बिहार का पासिंग परसेंटेज देखिए सीटेट अपर प्राइमरी में, बिहार में मात्र तीन दशमलव आठ सात प्रतिशत upper primary CTET qualify candidate हैं। और बीटेट जो कि वहां की शिक्षक पात्रता परीक्षा होती है वो अंतिम बार 2017 में हुआ था, यानी कि आज से छह साल पहले। छह साल में कितने कैंडिडेट बीएड और डीएलएड वाले क्वालिफाई किए होंगे, मतलब कि कंप्लीट किए होंगे बीएड डीएलएड, और उनको मौका ही नहीं मिला कि वहां की राज्य की शिक्षक पात्रता परीक्षा में सम्मिलित होने का। और सीटेट में बिहार का ट्रैक रिकॉर्ड आप उठा करके देखेंगे तो ओवरऑल जो एवरेज रहता है उससे बहुत नीचे बिहार का जो पासिंग प्रतिशत का एवरेज रहता है वो हमेशा रहता है, चाहे आप प्राइमरी अपर प्राइमरी की बात करें। तो उस कंडीशन में देखेंगे कि अगर अदर स्टेट के कैंडिडेट अलाउ नहीं होते तो इस बत्तीस हज़ार पदों को भरने के लिए भी बहुत मुश्किल पड़ जाती। इस वजह से ये तो शुक्र मानिए कि अदर स्टेट के कैंडिडेट अवेलेबल हैं तो एक अच्छा खासा आंकड़ा मिल जाएगा, अन्यथा कंडीशन में अपर प्राइमरी वाले को मौका ही नहीं मिलेगा। राज्य सरकार निश्चित तौर पर एक बार जरूर विचार करना चाहिए कि बिहार के कैंडिडेट को भी ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिले, क्योंकि यहाँ पर अदर स्टेट के कैंडिडेट को अलाउ किया गया है, इसका लगातार वहाँ के अभ्यर्थी विरोध कर रहे हैं, तो उनकी भी बातों को एक बार सुन लिया जाए और एटलीस्ट अपीयरिंग वाले को मौका दे दिया जाए। देखिए, ये वहाँ के अभ्यर्थी ये नहीं कह रहे हैं कि अगर सीटेट हम फेल हो जाएंगे तो हमको फिर भी नौकरी दे दीजिएगा, एटलीस्ट आप उनको एक बार मौका दे दीजिए। और आपने एक बार रास्ता दिखा दिया है टीआरई वन में कि अपीयरिंग वाले कैंडिडेट को मौका मिल सकता है, तो फिर उसी के तहत वो भी अपने लिए मांग कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ बीएड कैंडिडेट जो कि प्राइमरी में पिछली बार चयनित नहीं हो पाए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट की वजह से, और अब अगर ये हाथ से मौका निकल गया तो निश्चित तौर पर भविष्य में कब मौका मिलेगा ये भी बहुत एक तरीके से गंभीर विषय है। इस बातों को ध्यान में रखते हुए निश्चित तौर पर शिक्षा विभाग, राज्य सरकार को एक बार फिर से विचार करना चाहिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।